मैं आप सभी का आज हम लोग बात कर रहे हैं यार, उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी भर्ती आ गई है, आप सभी को पता होगा कैसे इसको अप्लाई करना है। एक एक स्टेप आपको समझाऊंगा ताकि आप एक छोटी सी भी गलती ना कर सको इस फॉर्म में, ठीक है। तो पहली बार मेरी आवाज़ आप सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर प्रेस ज़रूर करिएगा और थोड़ी सी भी पसंद आए वीडियो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है, एक एक स्टेप आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक वेबसाइट का नाम ओपन है, थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। आप चाहो तो लिख सकते हो बाल विकास U P dot G O V dot in, directly आप इसको लिख करके गूगल पे और इस वेबसाइट पे आप पहुंच सकते हो। अगर आपको इतना लिखने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे जा करके सीधा आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप इस पर्टिकुलर पेज पे पहुंच सकते हो। जब आप ओपन कर दोगे तो इस तरीके से कुछ पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब जब ये पेज ओपन हो जाए तो क्या करना है, आप देखो, देखो मेरी माइक थोड़ी सी ख़राब है फ़ोन की, तो आवाज़ इधर उधर होगा तो आप लोग थोड़ा सा मैनेज करना, ठीक है। तो ये पहला पेज आपके सामने ओपन होगा। अब आपको करना क्या है, जैसे ही आप ये पहला पेज ओपन होगा थोड़ा सा नीचे करोगे, पूछेगा भैया जो ऊपर हमने इंस्ट्रक्शन आपको दे रखे हैं सारे, बहुत सारे 8-10, इसको आपने पढ़ लिया तो आपको क्या करना है, यस कर देना है। इन सभी को पढ़ने की ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है। आप मैं जो मैं जो आपको बता रहा हूँ सिर्फ आप सुनते जाना, बहुत आसानी से आप फॉर्म फिल कर पाओगे। यस कर देना यहाँ पर, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जैसे ही आप यस करोगे आपका फॉर्म भरने का स्टेप यहाँ पर शुरू हो जाएगा। एक पेज यहाँ पर हो, ओपन होगी, लिखा होगा जिला व परियोजना द्वारा सर्च कर आंगनबाड़ी रिक्तियों को खोजें, यानी कि जिस जिस स्टेट यानी जिस जिस डिस्ट्रिक्ट में आपका आंगनबाड़ी के लिए जगह खाली है उस डिस्ट्रिक्ट को आप चूज कर लो अपने हिसाब से। अब देखो इसको अप्लाई कौन कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि अगर आप यूपी में मान लो कि आप लखनऊ के रहने वाले हैं तो आप सिर्फ लखनऊ के लिए भर सकते हैं, ऐसा नहीं है। आप पूरे यूपी में कहीं पे भी रहने वाले हैं कहीं के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या भरना होगा, जनपद का नाम भरना होगा, ठीक है। परियोजना यानी कि किस ब्लॉक के अंतर्गत आप भरना चाहते हैं वो नाम भरना होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रामीण व शहरी, तो आंगनबाड़ी का जो काम होता है मैक्सिमम होता है ग्रामीण, तो आप ग्रामीण ही भरिएगा, मैं आपको सजेस्ट करूंगा। नेक्स्ट है ग्राम सभा या फिर वार्ड का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, तो आप जिस भी जनपद का नाम भरोगे उसी अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें आती रहेंगी, ठीक है। यहाँ पर एक और स्टेप है, आगे बताता हूँ आपको मैं। जब आपको पहला स्टेप भरना होगा, जैसे मैंने मान लो जनपद का नाम क्या भर दिया, फैज़ाबाद भर दिया, आगरा भर दिया, मऊ भर दिया, आपको जो कुछ भी भरना होगा यहाँ पर जनपद का नाम भर देना, ठीक है। जब जनपद का नाम भर दोगे तो जो ब्लॉक का नाम भरना होगा कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा, तो इसको अपने अकॉर्डिंग जिस भी ब्लॉक में आपको अप्लाई करना है उस ब्लॉक को आप चूज कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पूछ रहा है ग्रामीण व शहरी, तो आगे बढ़ेंगे तो ग्रामीण व शहरी पूछेगा, तो आप यहाँ पर हमेशा क्या करोगे, ग्रामीण को ही चूज करना, ठीक है। तो रिजल्ट, सर्च रिजल्ट जो होगा वो ज़्यादा आएगा, ग्रामीण में जगह ज़्यादा होती है आंगनबाड़ी की, ठीक है। शहरी में बहुत ही कम रेयरेस्ट केस में देखी जाती है। अब यहाँ पर पूछ रहा है ग्राम सभा वार्ड का नाम, तो जैसे ही इतनी चीज़ें आप भर दोगे तो जिस भी आप डिस्ट्रिक्ट के लिए भरोगे उसका यहाँ पर देखो लिस्ट ओपन हो जाएगा, ठीक है। मैंने आगरा के लिए भरा है तो यहाँ पर बहुत सारे नाम यहाँ पर ओपन हो जाएंगे, ठीक है।
अब जब इतना आप भर दोगे तो यहाँ पर आपके सामने पूछेगा भैया पद का नाम आप कौन सा डालना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, इन्हीं तीनों में से कोई एक चूज़ कर लेना है, चाहे तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती या फिर मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती या फिर आंगनबाड़ी सहायिका, इन तीनों में से कोई चूज़ कर लेना। मैं आपको सजेस्ट करूँगा जो पहला वाला है इसी को चूज़ करना, यहाँ पर जगह ज़्यादा होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जब आप इतना सारा कर लोगे तो आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा। जब आप उतना कर लोगे तो नीचे आपको दिखेगा भैया सर्च करें, तो उतना भरने के बाद नीचे आपको लिख दोगे सर्च करें। जब आप सर्च करो पे क्लिक करोगे तो ये पेज आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। मैंने आगरा यहाँ पर चूज़ किया था तो यहाँ पर देखो आगरा आ गया, परियोजना का नाम आ गया, ग्राम सभा आ गया, ग्रामीण से मैंने भरा था, पद मैंने कौन सी चूज़ की थी, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, विज्ञापन कौन सा है ये भी दिया हुआ है, अंतिम तिथि कौन सी है 16 अप्रैल ये भी दिया हुआ है, आरंभ कब हुआ 26 तारीख को ये भी दिया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब यहाँ पर जगह खाली होगी तभी आपको ये पेज ओपन होगी। अगर उस जिस भी आप डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई करेंगे, जिस ब्लॉक को आप चूज़ करेंगे, जिस ग्राम सभा को आप चूज़ करेंगे, अगर वहाँ पर जगह खाली होगी तभी अप्लाई होगा। अगर वहाँ जगह नहीं खाली होगी तो कोई और ब्लॉक आप चूज़ कर लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे। जैसे ही इतना हो जाए तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा नीचे आपके सामने अप्लाई करने का, इस पे आप सिंपल अप्लाई कर देंगे, ठीक है। जब आप उस पर अप्लाई कर देंगे तो आपके वहाँ पर आप अप्लाई पर क्लिक कर दोगे तो एक पंजीकरण का पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर आपको क्या भरना है, मोबाइल नंबर, यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म तिथि भरनी है, और ये जो कैप्चा कोड है इसको यहाँ पर आप फिल कर देना। जब इतना काम आप कर लोगे ना तो आपके सामने एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा ओटीपी का, ठीक है। जो ये फ़ोन नंबर आप डाले रहोगे, इस फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी जाएगी। एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं, आप मैक्सिमम यहाँ पर लोगों के पास आधार कार्ड होते हैं और मोबाइल नंबर जो होता है आधार कार्ड से लिंक होता है। आप वही मोबाइल नंबर डालने की कोशिश करना, अगर आपके पास है तो आप वही डालना, नहीं है तो कोई बात नहीं, बट वही मोबाइल नंबर कोशिश करना डालने की जो आधार कार्ड से लिंक हो, ठीक है। आपको आगे चल करके काफ़ी बेनिफिट मिल जाता है, आपके रिजल्ट मिलने में, आपका मार्कशीट मिलने में, आपकी डिग्री मिलने में। तो आप लोग प्लीज़ वही मोबाइल नंबर डालने की कोशिश करना, ठीक है। इतना कर दोगे और यहाँ पर सेंड ओटीपी पे आप क्लिक कर दोगे तो आपके फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ठीक है। वो ओटीपी कैसे आता है दिखाता हूँ आपको। देखो जब आप अप्लाई कर दोगे ना तो देखो T M U P I C D S इस तरीके से करके एक ओ टी पी आपके आ जाएगी। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर बाल विकास सेवा एवं पोष्टाहार उत्तर प्रदेश, इसका आपके पास एक ओ टी पी आएगा 3220। ये तो मेरे फ़ोन का है, हर किसी का ओ टी पी अलग-अलग होगा। और इस ओ टी पी को आप जब वहाँ पर मैं जब आप ओटीपी डाल करके सबमिट कर दोगे तो ये पेज आपके सामने ओपन होगा। ध्यान रखना है इस चीज़ का, जहां पर भी स्टार आपको दिख रहा है ना रेड कलर का, उसको भरना कंपलसरी है, उसको आप छोड़ नहीं सकते, ठीक है। अब आपको भरना क्या क्या है, यहाँ पर देखो पहला ही स्टेप लिखा हुआ है रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम। आपको अपना केंद्र का नाम जिस भी केंद्र से आप अप्लाई कर रहे हैं उसको आप लोग डाल देना, ठीक है।
अब इंटरनेट से सर्च कर लेना कि उसका जो केंद्र का कोड है वो कितना है, या फिर आपको यहाँ पर जो वेबसाइट है उसकी नोटिफिकेशन में भी मिल जाएगा, ठीक है। या फिर इंटरनेट पे सर्च कर लेना, तुरंत डालते ही आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर ये चीज़ हमने पहले से भर रखी है, लख लखपुरा ग्रामीण हमने चूज़ कर रखा था। वार्ड नंबर आपकी इच्छा है तो भरो, नहीं इच्छा है मत भरो। आवेदक का नाम, यहाँ पर आपको अपना नाम भरना है, यहाँ पर आपको अपनी स्थिति भरनी है और यहाँ पर आपको अपने हस्बैंड का नाम भरना है, यानी पति का नाम भरना है। और यहाँ वाले इस वाले कॉलम में आपको अपने पिता का नाम भरना है और आगे है माता का नाम, ठीक है। मोबाइल नंबर, ये सब सारा फिलअप कर करके ये सारे स्टेप आपको फिल कर लेने हैं। मैं कितना यहाँ पर बता पाऊंगा आपको, बहुत ज़्यादा है, तो ये सारे स्टेप आपको फिल कर लेने हैं, कोई कठिन काम यहाँ पर नहीं है, बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, सारे स्टेप आप फिल कर लेना, ठीक है। जब ये सारे स्टेप आप फिल कर लोगे तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने क्या खुल करके आएगा, थोड़ा मैं जूम करके यहाँ पर आपको बताता हूँ। यहाँ पर पूछेगा भैया शैक्षणिक योग्यता आपकी क्या है, यानी कि आप कितना पढ़े हुए हैं। दूसरा स्टेप आपके सामने ओपन हो जाएगा कि आप पढ़े कितना है। वहां पर आप कक्षा आठ पास हैं, कक्षा पाँच पास हैं, कक्षा दस पास हैं, कक्षा बारह पास हैं, उसको वहां पर आप मेंशन कर देंगे और कुछ वहां पर नहीं करना है शैक्षणिक योग्यता में, ठीक है। इतना करने के बाद जैसे ही आप उसको वहां पर सबमिट करोगे तो यहां पर अपलोड फोटो का एक ऑप्शन आएगा। अपनी फोटो प्यारी सी आपको वहां पर डाल देनी है, ठीक है। जो भी अच्छी फोटो आपकी होगी वहां पर पासपोर्ट साइज, उस फोटो को वहां पर आपको अपलोड कर देना है। नेक्स्ट स्टेप पे आएगा आपका एक सामने घोषणा पत्र, उसको वहां पर सबमिट कर दोगे, आपका फॉर्म वहां पर फिल हो जाएगा, कोई गलती यहां पर नहीं होने वाली, ठीक है। तो ये सारे स्टेप मैंने आप सभी को बता दिए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट होता है, कोई दिक्कत अगर आपको लगती है इसमें, तो मुझे आप लोग प्लीज़ सभी लोग कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। जो भी आपको समस्या होती है मैं हर किसी के रिप्लाई वहां पर कर दूंगा, ठीक है। और वीडियो अगर आपको थोड़ी सी यार इन्फॉर्मेटिव लगी है तो सभी लोग लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके बेल आइकन ऑन करिएगा। इसी तरीके से और जो भी नोटिफिकेशंस आते रहेंगे आंगनवाड़ी से रिलेटेड मैं आपको देता रहूँगा, ठीक है। तो thank you so much for watching this video.